और वीडियोस के लिए लाइक, शेर, सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को दबाएं नमस्कार राजिस्थान संबार में आपका स्वागत हैं मैं हूँ आपके साथ चेतना और आज हमारे साथ मौझूद हैं राजिस्थान के राजनीती के वरिष्ट राजनीतिग्यें और निर्दली मंच के सही उजग चंदरा सिंग्वे जी, सिंग्वे जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है सिंग्वे जी, जैसा कि आप जानते हैं कि प्रोदेश में चुनावी माहौल को लेके घमासान मचा हुआ है बेजेपी हो, कॉंग्रिस हो, सब में उथल पुथल से मचे हुई है आज अभी हम बात करेंगे कॉंग्रिस की कॉंग्रिस की लिस्ट बड़ी देरी से आई, बहुत इंतजार करवाया इसके पीछे क्या आंत्रिकले वज़े रही? थोड़ा बहुत तो ही, ऐसा है कि एक बरात में एक दूला होता है तो सारा का द्यान दूले के तरफ रहता है कांग्रिस की बरात में चार्ट दूले प्यदा हो गए, इस देर जिवा की दिरतर हो गया फिर कांग्रिस को एक सो पचास सीट की उम्मिद थी तो जबहा गंबिर हुए ही नहीं कि दस बीस चूट भी जाएगी तो क्या है एक सो चीज तो हमारी है ही इसलिए इस चुनाव की लिस्ट में कांग्रिस को 15-15 जख्षिटों का नुक्सान हुआ है मकर वो इतना नहीं मेजर नहीं है कुछ लोगों का विद्रा तो ठीक हो जाएगा इसके पीछे तो ये वजह बताई उन्होंने पर महिला उमीद्वारों को भी उन्होंने जादा जगह नहीं दी जोती खंडेलवाल, मंजु शर्मा जैसे उमीद्वारों को टिकेट नहीं दिये महिलाओं में भी एक खास नाराजगी पैदा हो गई है इसके बारे में आप क्या गई दिया भी है जो तुम्हें उसको दे दिया वे कोई बत्लमी नहीं है दिया ऐसी कोई बात नहीं है मगर देना चाहिए था ज़्यादा अब नाराजगी का तो प्रश्णी नहीं है जाएगा का या तो मेरे निर्दनी मंचने आएगा या अनुमान के साथ जाएगा बात प्रश्णी मजाग में कुछ ठीक ठीक कर दी ऐसी अब जगणा पढ़ गया सचिन पाइलिट का अचोग जी का या उतक आपसी लड़़्य City दान जयुकर मैं जबा जाएगा करना नहीं चाहता हूं पर मैं इतना जरुड जानता हूँ कि मरी मरी कांगरेश भी खड़ी-करड़ी बातपा देबारी है बातपा के अंदर तो इतने गंदे टिकेट बाते गए कि कांग्रियस वालों को सोचने की जरुती नहीं है कैमिनेट मंतियों ने इस्तिवा दिया है वो तो करद सत्ता में है नहीं उनके पूर्वन्तियों ने दे दिया तो वो बड़ी बात नहीं है पर वर्तमान सत्ता में उन्हों ने दे दिये इसे कांग्रियस की जीतता है कांग्रियस एक सो और एक सो से कुछ ऊपर चीटे लाएगी अगर कम पढ़ जाएगी तो हमारा निर्दलिया मंच जुतनी ताकस्य कांग्री सरकार बार्णे मैंकांग्रीक की मदद करेगा हमने भारतिये जन्ता प्र प्रक्श्श्य और हैस साबीट कर दिया है इतने हम जाते है TO YOUR अच्षी बात वरना हम आहमारे gamothता पार्टि Ho तो राजस्तान से विदा होना तै है मैंने 2023 में विग्यापन दिया था अल्विधा घैलो बीजेवे 120 प्लस अब मैं आपको बता रहा हूं 12 दिसंबर का विरा विग्यापन जो चपने वाला है अभी से तयार है उसको मैंने एडिंग दिया है बड़े बेयाबरू होकर तेरे तो जाना पड़ेगा भार्तीय जनता पार्टी को मजीरे मजावती में जाएंगे मैं इसी ची यृ लाइन्स से आपको विदाई का ज़सा दिखा दूगा सिंग्वी जी, सचिन पाली जी के बारे में कहा जाता है, एक रंचोरदास नाम लिया जाता है उनके बारे में. ऐसा कहा जाता है कि वो जहां से चुनाव लड़ते हैं, फिर दुबारा उस जगे मुड़कर भी नहीं देखते हैं. इस ट्रेज़िडिय के बारे में आप क्या कहेंगे क्या ये काम आएगी इन चुनाव और ने जिदनेगी में एक से दूसरी बाटी के चुनाव लड़ाई नहीं यह उस पर का सुधा है यह मैं इतना जानता हूं कि उस पर कोई आरोप नहीं है साथिन पर कोई आरोप नहीं है साथिन गुजर होते भी गुजरवाद नहीं करता है साथिन एक अच्छा आदमी है उसके पिता का अच्छा नाम ता राजित मेरा दोस्ता खास मैं इतना जिरूर जानता हूं कि साथिन के बारे में जो परचार किया जा रहा है वो भाष्टिय जन्ता प्रैयुजित तरीके से करवा रही है। अरोपों कि आपने बी बात करी आरोप तो कॉंग्रीस पर धियों जब इनके पहले लिस्ट जारी उप कि इनमों ने आरुपियों को भी टिकर्डịएए ऐसे लोगों को भी टिकर्ट दी है जिनके आपरादिके रिकॉर्ड दर्ज होयफ हैं इसके बारे में आप क्या कहीं 200 विदान सभा सीटों में से मेरे स्टाफ दो सो पर येकनेक आरोफ है एकनेक आरोफ है गंबिर आरोफ है तो नाकरिक चिट काटा है नहां गंबिर आरोफ है उसके चिट काटे हैं अब छोटे-बटे आरोफ है इतनी तक्णी कदर आप जाओगे तो चुरा हो गई नहीं फिर आपको पहले साथ क्रोड की जनता में मेरे जैसे दूसों चैरे डूढने पड़ेंगे जो आसानी से आपको मिलेंगे यह तो आपने खूब कहा है सिंग भी जी कॉंग्रेस को आप अपना समर्थन देने की बात कह चुके हैं क्या कहेंगे आपकी अगर कॉंग्रेस का आप कितन बश्पा की भी आ सकती है मगर एक बात है यह पहला मौका है जा सारे चुनाव लड़ने वाले के लोगों के मन में एक बावना है यार कागरेस आये तो बहुत अच्छा है बात्पा का जाना उससे अच्छा है मतलब कागरेस आने रही है बात्पा जा रही है कागरेस का स्व मर दिटेंदन ने न टनी का मुक्यमनति का दवधारू है। महराज लिश्वं करिंदर सुष सिता रजात है। उप्यवारू है फिर ननटनी का मुक्यमनति का दवधारू। मगर वो कह सकते थे! भाडरतीय दंता पारणी में तो गुलामी की परता है! किने किने नीं करता है कोई सामने खुल के विरोध नी करता है कौई खागरे से विरोध होता है अच्छो गयलो तो अगर मांडो दो बार रहे चुका है और फिर उसकी रहने की इच्छा होती है तो आप यह मान के चलो भी जिब खाना स्वादिश्टो तो लार्त तुस्तब की टपकती है अब तो आने वाले चुनावों में कौन जीतेगा किसके कितनी सीटे आएगी यह सब के सामने बहुत जल्द आने वाला है आप देखते रहे राजस्थान समबाद नमस्कार